इस दुनिया के अधिकांश धर दावा करते हैं कि इश्वर ने इंसानों को बनाया पर्माना विकास का विज्ञान कहता है कि इंसान बंदरों से विक्सित हुए है मुझे किसमे विश्वास करना चाहिए? आप किसके करीब महसुस करते हैं? तो अगर आप फावर्ड गेर में हैं तो डार्विन के साथ जाईए और रिवर्स गेर में हैं तो इश्वर के साथ ये दो अलग अलग तरीके हैं एक ही चीज़ को करने के सद्गुरू, मैं विज्ञान प्रिष्ट भूमी का चातर हूँ इस दुनिया के अधिकांश धर्म दावा करते हैं कि इश्वर ने इंसानों को बनाया परमाना विकास का विज्ञान कहता है कि इंसान बंदरों से विक्सित हुए हैं मुझे किसमे विश्वास करना चाहिए? आप किसके करीब महसूस करते हैं? इंसान होने के कारण मुझे लगता है कि मैं इंसानों से विक्सित हुआ हूँ देखिए अगर आप रिवर्स गेर में हैं तो आपको पहला चुड़ना चाहिए धर्म गुर्वों की बात कि आपको ईश्वर ने बनाया है और आप उस दिशा में जा रहे हैं तो बंदर की दिशा में न जाएं इश्वर के पास वापस जाएं लेकिन अगर आप विकास करना चाहते हैं तो डार्विन की सुनना बहतर है क्योंकि आपके विकास के अभी गुणजाईश है या आप पूरे विक्सित हो चुके हैं मैं पूछ रहा हूँ अभी विकास की गुणजाईश है अगर विकास की गुणजाईश है तो एक संभावना है कि आप उससे बहतर इंसान बन सकते हैं जो आप आज हैं तो अगर आप फवर्ड गेर में हैं तो डार्विन के साथ जाएं और रिवर्स गेर में हैं तो इश्वर के साथ हाँ, क्योंकि अगर आप उस मार्ग पर जाना चाहते हैं तो भक्ती जरूरी है भक्ती मतलब डिवोशन ये शब्द डिसलूशन से बनाए यानि घुलना, आप घुल जाना चाहते हैं अपनी भक्ती के, आपकी भक्ती चाहे जिसकी भी हो आप उसमें विलीन हो जाना चाहते हैं तो एक तरह से ये एक तरीका है खुद को कम से कम बनाने का ताकि आप बिल्कुल शून ने बन जाएं ये जीने का एक शांदार तरीका है भाषा में बोलने पर ये अच्छा नहीं लगता कि आप कम से कम बनना चाहते हैं नहीं, जब आप वाकई शून ने हो जाते हैं तो आप असीम भी हो जाते हैं तो भक्ती एक मार गए पर आपने वो नहीं है क्योंकि आपने थोड़ी आधुनिक शुक्षा पाली है और आप तर्क से सोचने लगे हैं अगर आप तर्क से सोचते हैं तो स्वभावी करूप से आप देख सकते हैं कि धर्ती पर जीवन विक्सित हुआ है इसमें कोई संदेह नहीं है अगर आप आगे जाना चाहते हैं तो आपको देखना होगा कि आपके ठीक पीछे बंदर है एक कदम पीछे और आप वहां पहुँच जाएंगे जल्दी जल्दी आगे बढ़ना बेटर है क्योंकि आज कुछ वैज्ञानिक कह रहे हैं कि आपके और चिंपैंजी के बीच के डिने का अंतर सिर्फ एक दशमलव दो तीन प्रतिशत है एक दशमलव दो तीन प्रतिशत बहुत अधिक अंतर नहीं हैं ना तो अगर आप एक दशमलव दो तीन प्रतिशत से खुश नहीं हैं तो आपको अपने विकास में तेजी लानी होगी। योग की पूरी प्रणाली बस यही है। अपने विकास को तेज कैसे करें। आप जो हैं उसके हर आयाम में उस प्रक्रिया को तेज कैसे करें। अभी आप विकास की बात कर रहे हैं। तो चार्ल्स डाविन ने जो भी कहा, एक बकरी जिराफ बन सकती थी, उसमें लाखों साल लगे, एक सूर हाथ ही बन सकता था, और उसमें कई लाख साल लगे, और एक बंदर आदमी बन गया, जो इतनी तेजी से हुआ, कि मानव विज्ञानिकों का कहना है, कि बीच में कहीं कोई कड़ी छूटी हुई है, ये बहुत तेजी से हुआ, तो अगर विकास हुआ है, जब आप बंदर थे, आपने इच्छा नहीं की, कि मैं इंसान बनना चाता हूँ, आपने ऐसी कोई इच्छा नहीं थी, प्रकृती न बस आपको आगे धकेला, ये बस जीवन की लालसा है, ये कोई चेतन चीज नहीं है, बस जीवन की लालसा है बहतर होना, एक अमीबा से यहां तक, कल्पना कीजिए, कि कितना काम हुआ है, अविश्वसनी है, है न? जितना भी समय लगा हो, एक कोशिका वाले जीव से, एक इ बर्दस्त काम हुआ है, पर अब आप ऐसे रूप में पहुँच गए हैं, जहां आपका विकास सिर्फ चेतनता में हो सकता है। तो कृपया देखिए कि उन्होंने क्या कहा। कि हम बात करते हैं, वो है वरा या सुवर। सुवर को मारना सबसे मुश्किल होता है, क्योंकि वो अपने शरीर से बहुत जुड़ा होता है। आज भी अगर आप बुरा बरताव करेंगे, तो लड़कियां कहेंगी यह सुवर जैसा है। हाँ या ना। तो जो चीज बहुत असब्य है आप उसे सुवर जैसा कहते हैं। तो पहला पशु स्तनपाई सुवर है, उसके बाद नरसिंग है। नरसिंग का अर्थ है आधा इंसान आधा पशु। अगले हैं वामन यानी बौना इंसान। अगले हैं परशुराम जो एक पून विक्सित इंसान है, मगर विस्फोटक और बेकाबू, आस्थिर। अगले हैं राम एक शांति पून इंसान। अगले हैं कृष्ण एक प्रेम पून, उल्लास पून इंसान। अगले हैं बुद्ध जो ध्यान करने वाले इंसान थे। अगला एक रहस्पून इंसान होना है। ये उन व्यक्तियों की बात नहीं है। बस उन लोगों को एक मील के पत्थर की तरह इस्तेमाल किया गया। यही जीवन के विकास की प्रकृती है। कई रूपों में ये डार्विन के विकास के सिध्धान्त के साथ साथ चलता है। डार्विन के विकास का सिध्धान्त सिर्फ 152 साल पुराना है। आदियोगी ने इसके बारे में बताया था 15000 साल से भी ज़ादा समय पहले। और फिर स्वभाविक रूप से अगला प्रश्ण है कि हम और विकास कर सकते हैं क्योंकि जब आप अपनी परिक्षा के लिए पढ़ना चाहते हैं तो आप सोचते हैं कि काश आपके पास थोड़ा और दिमांग होता। हलो, ऐसा होता है या नहीं। तो स्वभाविक प्रश्ण है क्या मैं और विकास कर सकता हूँ, अगर एक कोशिका वाला पशु इतना बड़ा बन सकता है तो क्या मैं और आगे जा सकता हूँ, तो आधियोगी बोले, आधुनिक नियूरोलोजिस्ट भी इसी बात को अलग भाशा में कह रहे हैं, बहुत महतुपून है, इसी लिए पूरी योगिक प्रणाली इन तीन पहलूओं के आसपास है, इन तीनों के महतुपून भूमिका है, फिर बोले, जब तक कि सौर मंडल की कोई बुनियादी चीज नहीं बदलती, आपका शरीर और विकास नहीं कर सकता, पर आप चेतनता मे विकास कर सकते हैं, चेतनता में विक्सित होने से हमारा मतलब है, मैं आपको दिखा सकता हूँ, यह हम आप पर प्रयोक कर सकते हैं, अगर आप इच्छुक हों, हम आपको कुछ सिखा कर, आपको दिखा सकते हैं, कि आपकी बुनियादी जेनिटिक्स बदल जाएगी, तीन से नौ महिनों के अंदर अपने सिस्टम के साथ कुछ चीजें करने पर अगर आप एक निश्चित अनुशासन अपनाने के लिए तयार हैं तो आपकी जेनेटिक्स बदली जा सकती है आपकी बुधिमानी का स्तर बदला जा सकता है जिस तरह आप जीवन का अनुभव करते हैं वो बदला जा सकता है तो वे बोले आप चेतनता में विकास कर सकते हैं मगर शारिरिक रूप से विक्सित नहीं हो सकते जब तक कि ग्रहों की विवस्था में कुछ ना बदले आधुनिक नियॉरोलोजिस्ट ऐसा ही कुछ कह रहे है तो अगर आप आगे जा रहे हैं तो डार्विन को चुनिए अगर आप पीछे जाना चाहते हैं पीछे कोई बुरी जगा नहीं है अगर आप पीछे जाना चाहते हैं ये मन सोचिए कि पीछे जाना नकारात्मक है, नहीं अगर आप विलीन होना चाहते हैं तो ईश्वर की ओर जाईए अगर आप विक्सित होना चाहते हैं ये एक तरीका है, ये दो अलग-अलग तरीके हैं एक ही चीज को करने के